नमस्कार, मैं हूँ Ramesh Bhatt. आप देख रहे हैं मेरे साथ देवभूमि की बात। और देवभूमि की बात में आज जो सबसे बड़ा मुद्दा हम लेकर आए हैं उसका नाम है सेतु। जी हां, नीति आयोग की तर्ज पर अब उत्तराखंड में जो policy थिंक टैंक होगा उसका नाम होगा सेतु। हाल ही में कैबिनेट ने इस कॉन्सेप्ट को हरी झंडी दिखा दी है। दरअसल नीति आयोग ने ही यह सुझाव दिया था राज्य सरकारों को कि साहब नीति आयोग की तर्ज पर आप भी अपने राज्य में इस तरह का संस्थान स्थापित करिए, एक कॉम्प्रिहेंसिव policy मेकिंग में आपको मदद मिलेगी। लेकिन क्या सेतु आने के बाद हमारी नीतियों में सुधार आएगा, हमारी policy मेकिंग बहुत ही ग्राउंड लेवल की होगी, उसका इंप्लीमेंटेशन जबरदस्त होगा, हम आउटकम के साथ साथ आउट आउटले के साथ साथ आउटकम पे भी चर्चा करेंगे, ये आने वाले दिनों में पता लगेगा। लेकिन ये अच्छी शुरुआत होने जा रही है मैं कहूंगा। लेकिन क्या उत्तराखंड जैसे राज्य में, जो मूलतः पहाड़ी राज्य है, जहां आज भी मैं कहूंगा पैंसठ से सत्तर फीसदी आबादी ग्रामीण परिभाग में रहती है, ज्यादातर आबादी मतलब पैंसठ फीसदी के आसपास आबादी आज भी कृषि पर निर्भर करती है, तो जाहिर है नीति निर्माताओं के लिए एक चुनौती तो होगी ही होगी। लेकिन सबसे बड़ी चुनौती उत्तराखंड में जो हमें लगती है वो है वो ये है कि साहब कोई भी योजना आप वर्ल्ड क्लास उस योजना का डिजाइन बना लीजिए या policy मेकिंग जो है बहुत शानदार कर लीजिए, लेकिन जब उसके क्रियान्वयन की बात आती है, यानी जमीन में उस योजना को उतारने की बात आती है, यहीं से हमारी मुश्किलात शुरू हो जाती हैं। जैसे स्मार्ट सिटी, कितने सपने देखे थे देहरादून वासियों ने स्मार्ट सिटी को लेकर, लेकिन देहरादून को निराशा हाथ लगी स्मार्ट सिटी के मामले में, क्योंकि स्मार्ट सिटी को जिस तरह से इंप्लीमेंट किया गया, कितनी बड़ी-बड़ी बातें थी स्मार्ट सिटी में साहब कि आप स्वच्छता का ध्यान रखेंगे, एक इंटीग्रेटेड ट्रांसपोर्ट सिस्टम होगा, अर्बन हाउसिंग पे ध्यान देंगे, planning में ध्यान देंगे, सीवेज पे ध्यान देंगे, वो सारे कॉन्सेप्ट पे बात थी। लेकिन आपने देखा कि देहरादून में क्या कुछ हुआ। तो कहने का मतलब यह है कि स्मार्ट डिजाइनिंग और उसको जमीन पे उतारने में धरती आसमान में का अंतर है। ये मैंने आपको एक उदाहरण दिया। दूसरा मैं आपको उदाहरण दूंगा, एक उत्तराखंड का जो कृषि विभाग है वो 2018 में एक प्रपोज policy लेकर आया, agriculture policy लेकर। मुझे नहीं मालूम उस policy में क्या हुआ, क्योंकि मैंने उनकी वेबसाइट पे एक ड्राफ्ट देखा, वो ड्राफ्ट वाकई बहुत अच्छा था, एक अच्छा ड्राफ्ट तैयार किया गया था, उसके अच्छे उद्देश्य थे, उससे अच्छे काम करने की मंशा जताई गई थी। लेकिन जब आप, क्योंकि मैं गांव में घूमता रहता हूं, उत्तराखंड में जगह-जगह जाता हूं, लोगों से मिलता हूं, बात करता हूं, तब अगर मैं उस प्रपोज प्लान के हिसाब से ग्राउंड लेवल इंप्लीमेंटेशन देखता हूं तो हम 20% भी इंप्लीमेंट नहीं कर पाते। जी हां, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, जो योजनाएं हम बनाते हैं उसका 20% भी इंप्लीमेंटेशन ग्राउंड में नहीं दिखता।
तीसरी बात जो जो नीति निर्माताओं को सबसे ज्यादा ध्यान देने की है, हम जानते हैं कि उत्तराखंड में जो लैंड है वो स्कैटर्ड है, यानी बिखरी हुई जोत है। 90 परसेंट हमारा जो किसान है, बल्कि मैं कहूँगा 90 परसेंट जो 95 परसेंट हमारा जो किसान है वो छोटा और मझोला किसान है जिसके पास बहुत कम जमीन है। तो इस लिहाज से उसके लिए policy किस तरह की होगी, उस policy से उसको क्या फायदा मिलने जा रहा है, क्या आप इंटीग्रेटेड agriculture मॉडल प्लान पे काम करने जा रहे हैं, पहाड़ों को वापस development के क्षेत्र में लाना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये क्षेत्र, ये जो राज्य बना था इसकी बुनियादी सोच में उत्तराखंड में पहाड़ थे, हमारे पहाड़ी जिले थे। लेकिन आज हमारे ग्रोथ ड्राइवर कौन से जिले हैं? आज हमारे ग्रोथ ड्राइवर आप देखेंगे हरिद्वार, जो हमारी जीडीपी में 25 परसेंट तकरीबन कंट्रीब्यूट करता है, उधम सिंह नगर ऑलमोस्ट 20 परसेंट से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है, देहरादून, और बाकी जो हमारे ज़िले हैं, तकरीबन जो हमारे 10 ज़िले हैं मान लीजिए, वो बहुत पीछे रह गए। तो हमें जो planning कर दी है उसमें हमारे केंद्र में वो जिले होने चाहिए जो आज भी जो ग्रोथ इंजन नहीं बन पाए। मैंने रूरल planning की बात की, मैंने agriculture को लेकर planning की बात की, हॉर्टिकल्चर को लेकर planning की बात की, जो कि मुझे लगता है आप कुछ भी कर लीजिए, मेरी बात को गौर से सुनिए, आप कुछ भी कर लीजिए, जब तक आप अपने कृषि क्षेत्र को, अपने बागवानी क्षेत्र को, अपने पशुपालन क्षेत्र को, अपने बी कीपिंग को, अपने गोट फार्मिंग को, इन सब सेक्टरों को आप मजबूत नहीं करेंगे, इससे लोगों को जोड़ेंगे नहीं, फार्मर की इनकम नहीं बढ़ाएंगे, यहाँ रोजगार सृजन नहीं करेंगे, एक लोकल इकोनॉमी जनरेटिंग नहीं करेंगे, तब तक उत्तराखंड के लिए जो आप सोच रहे हैं कि हम सब विकास करेंगे, हमारी ग्रोथ रेट बढ़ेगी, हमारा जीडीपी का साइज बढ़ेगा, ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है। अगर आप इस क्षेत्र में काम करते हैं, क्योंकि बड़ी आबादी इस पे निर्भर करती है, और यहां अगर आप अच्छा काम करते हैं तो आप देखेंगे आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। दूसरा जो सबसे बड़ा चैलेंज है उत्तराखंड के लिए वो है urban planning, शहरी नियोजन। जिस तरह से हमारी आबादी जो है वो शहरीकरण की तरफ बढ़ रही है, हमारा बहुत तेजी से शहरीकरण हो रहा है, वहां पर मूलभूत सुविधाएं प्रदान करना, इन शहरों को ग्रोथ इंजन के तौर पे डेवलप करना, यहाँ पर ट्रांसपोर्ट सिस्टम को मजबूत करना, यहाँ पर सीवरेज की व्यवस्था देना, यहाँ तमाम वो अर्बन क्वालिटी लाइफ को सुधारने के लिए जो भी बुनियादी ढांचा चाहिए उसे वहां पर बनाना, ये बहुत ज़रूरी है। मैं समझता हूं कि उत्तराखंड आज सबसे ज़्यादा कहीं लैग कर रहा है, सबसे ज़्यादा कहीं पिछड़ा हुआ है, तो वो हमारा urban planning है। urban planning का मतलब केवल एमडीडीए और हमारे जिला विकास प्राधिकरण नहीं है।
इनकी इमेज तो इतनी खराब है, अगर कोई भी व्यक्ति से अगर आप बात कर लेंगे इन प्राधिकरणों को लेकर उसकी जुबां पर बहुत अच्छी सोच, अच्छी कल्पना नहीं रहती और ये पूरा राज्य जानता है। लिहाजा urban planning को इस तरीके से बनाया जाए, उसमें टेक्नोलॉजी का इस तरह से उपयोग किया जाए कि आम आदमी को ये लगे कि साहब मैं शहरों में एक क्वालिटी लाइफ जी रहा हूं। टेक्नोलॉजी का उपयोग कर कर आप काम कर सकते हैं। तीसरा जो मैं देखता हूं, मैं नीति आयोग की रिपोर्ट्स को पढ़ता हूं, हमारा जो हेल्थ सेक्टर है इस पे हमें बहुत काम करने की जरूरत है। खासकर अगर हम ग्रामीण उत्तराखंड के स्वास्थ्य सुविधाओं की बात करें, यहां हम स्वास्थ्य सुविधाओं को कैसे मजबूत कर सकते हैं। हम ज़्यादा लगभग हर ज़िले में हमारे मेडिकल कॉलेजेस खुल रहे हैं, हम अपना जो सब सेंटर है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, उसको स्ट्रेंथन कर रहे हैं। लेकिन हमें सबसे ज़्यादा ध्यान देना होगा कि क्या हम अपने नागरिकों को एक क्वालिटी उपचार दे पा रहे हैं, समय से उनको दवाइयाँ मिल पा रही हैं नहीं, उनकी बीमारी को हम डायग्नोज कर पा रहे हैं या नहीं, ये सारी व्यवस्थाओं पे हमें काम करने की ज़रूरत है। चौथा, एजुकेशन। मैं इसलिए कह रहा हूं ये सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर है क्योंकि मैं देखता हूं एक बहुत बड़ी खाई है। सरकारी स्कूल में, मैं सरकारी स्कूल की इंपॉर्टेंस को मिनिमाइज नहीं कर रहा हूं, लेकिन सरकारी स्कूल में पढ़ने वाला बच्चा आज उसकी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को लेकर तमाम सवाल उठते हैं। एक एग्जाम्पल मैं देता हूं, अटल उत्कृष्ट विद्यालय जो खोले गए थे उसके पीछे ये था कि सीबीएसई पैटर्न में हम क्वालिटी एजुकेशन अपने बच्चों को देंगे। जो रिजल्ट आया वो इतना निराशाजनक था, मैं उसके बारे में आपको नहीं कह सकता। कोई भी राज्य, कोई भी समाज, कोई भी देश अगर अपने बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन नहीं दे सकता तो ये मैं कहूंगा एक तरह का, एक तरह की शर्मनाक स्थिति है, एक काला धब्बा है हमारे ऊपर। इसलिए इतना पैसा खर्च करने के बाद, यानी budget का सबसे बड़ा भाग वो एजुकेशन सेक्टर को हर साल जाता है, लेकिन अगर हम एजुकेशन सेक्टर में, खासकर सरकारी एजुकेशन सिस्टम में क्वालिटी ऑफ एजुकेशन अपने बच्चों को नहीं दे पा रहे हैं तो हम इस राज्य को कैसे आगे ले जाएंगे? क्योंकि ये एकमात्र टूल है जो हम अपने बच्चों को दे रहे हैं ताकि कल वो अपने अच्छे भविष्य का निर्माण कर सके, वो है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन। अगर हम वही नहीं दे पा रहे हैं तो हमारे लिए बड़ा सोचनीय विषय है। लिहाजा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर कर, क्वालिटी टीचर्स लाके, उनकी अच्छी ट्रेनिंग करा के आपको जो रास्ते अपनाने, आज तो बेस्ट प्रैक्टिसेस है, फिनलैंड जैसा देश है जहां की एजुकेशन व्यवस्था को पूरी दुनिया अडॉप्ट करने में लगी हुई है, जो भी करना है, लेकिन अपने बच्चों को आपको क्वालिटी एजुकेशन देनी ही देनी होगी। चौथा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है, खासकर हमारे यूथ के लिए, उनको लगता है पढ़ लिख के फिर उनको आगे क्या करना है, उनको रोजगार कहां उपलब्ध कराएंगे। रोजगार कब उपलब्ध होता है?
जब आपकी इकोनॉमी ग्रो कर रही है, आपका ग्रोथ रेट बढ़ रहा है, ग्रोथ रेट बढ़ने के मतलब है आपके पास पैसा ज़्यादा आ रहा है, पैसा ज़्यादा आ रहा है, आप उस पैसे को खर्च कर सकते हैं। डिमांड एंड सप्लाई का फॉर्मूला है पूरी तरह से अगर अर्थव्यवस्था को देखेंगे। वहां अगर आपके रोजगार क्रिएट कर रहे हैं तो यहां आप किन-किन सेक्टरों पे रोजगार क्रिएट कर सकते हैं। मूलतः अगर मैं देख रहा था उत्तराखंड को अगर आप देखेंगे, ये इसका मेन स्टे आज भी agriculture, horticulture and animal husbandry है। ज्यादातर स्वरोजगार आप इसी सेक्टर में दे सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब आपके पास लिमिटेड है। मैं देख रहा था आपकी कमिटेड लाइबिलिटीज जो हैं, कमिटेड लाइबिलिटीज को आप इस तरह से समझिए कि सालाना जो budget का भाग है उसमें से एक भाग जो है वो आपको तनख्वाह के लिए देना होता है, ब्याज के लिए देना होता है, पेंशन के लिए देना होता है, हर साल देना होता है। उस वो कमिटेड है, उसके लिए आप कमिटेड हैं। वो 30% से ऊपर जा चुका है और ये धीरे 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 बढ़ता जा रहा है। उस लिहाज से आपका रेवेन्यू ग्रोथ नहीं कर रहा है। इसलिए policy कैसी बनाई जाए, आपके सेक्टर्स पे काम कैसे हो ताकि आपका रेवेन्यू जनरेशन बढ़े, आप स्वायत्त बने, इकोनॉमिकली डिपेंडेंट आप ना हो केंद्र सरकार पे, इस ओर आपको ध्यान देना होगा। urban planning में एक बात और ध्यान रखने की जरूरत है, हमने जोशीमठ का एग्जाम्पल देखा। जोशीमठ हमारे लिए एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, जो लैंड सब्सिडियंस का वहां पर मामला आया था भूधसाव का, उसके बाद कम से कम हमारी आंखें खुल जानी चाहिए कि हमें urban planning कैसे करनी है और खासकर हमारी प्राधिकरण या हमारी अर्बन लोकल बॉडीज है उनकी क्या जवाबदेही होनी चाहिए। पांचवा जो सेक्टर है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है हमारा टूरिज्म का। टूरिज्म जिसको हम कहते हैं कि हमारा फ्यूचर है, हमारा भविष्य है, रोजगार के लिहाज से, इकोनॉमी के लिहाज से। और टूरिज्म भी हमारे यहाँ दो तरह का है। एक हमारे यहाँ है होली टूरिज्म, यानी जो हमारे चारधाम यात्रा के लिए लोग आते हैं, और दूसरा हमारा है जो टूरिज्म हमारा है। इन दोनों पे ही हमें बहुत काम करने की ज़रूरत है और खासकर सबसे ज़्यादा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पे हमें काम करने की ज़रूरत है। मैं समझता हूं जो मुद्दे मैं आज सामने लेकर आ रहा हूं वो ही आने वाले समय में सेतु के सामने आएंगे। ऐसे में तमाम फॉरेस्ट हमारी सबसे बड़ी ताकत है, उस ताकत को हम अपनी इकोनॉमी में कैसे ला सकते हैं, उससे रोजगार कैसे ला सकते हैं, इन सब पर हमें सोचने की जरूरत है। लेकिन जो सबसे बड़ा चैलेंज सेतु के लिए रहेगा वो रहेगा इंप्लीमेंटेशन, इंप्लीमेंटेशन, इंप्लीमेंटेशन। क्योंकि अब जैसे मान लीजिए आपने घसियारी कल्याण योजना शुरू की, मैं उत्तराखंड में घूमता हूं, मैं पूछता हूं आपको क्या घास मिलती है घर तक, वो कहते हैं हमें तो पता भी नहीं है। कई लोगों को पता ही नहीं है। policy अच्छी है, प्रोग्राम अच्छा है, डिजाइन अच्छा है, ऑब्जेक्टिव अच्छा है, लेकिन इंप्लीमेंटेशन आप देख लीजिए। मैंने स्मार्ट सिटी का एग्जाम्पल पहले ही आपको देख लिया। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना, बेसिकली हम कट कॉपी पेस्ट पे बिलीव करते हैं। हमने वो जो प्रधानमंत्री स्वरोजगार योजना है उससे हमने policy को हमने कॉपी कर लिया, अब उसकी इंप्लीमेंटेशन में मैं देख रहा हूं तमाम दिक्कतें आ रही हैं, लोगों को लोन नहीं मिल पा रहा है, वो अपना स्वरोजगार शुरू नहीं कर पा रहे। तो जो सेतु है उसको न सिर्फ अच्छी प्रोग्राम्स बनाने होंगे, अच्छी नीतियां बनानी होंगी, बल्कि हर लेवल पे उसके इंप्लीमेंटेशन पे ध्यान रखने की ज़रूरत है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी आउटले वर्सेस आउटकम, यानी हम कितना पैसा खर्च कर रहे हैं उसके मुकाबले क्या परिणाम हमारे पास उस क्वालिटी के आ रहे हैं या नहीं, इस पे सबसे ज़्यादा सेतु को काम करना होगा। बहरहाल सेतु को लेकर अपेक्षाएं बहुत हैं, लेकिन क्या ये सेतु हमारे उत्तराखंड की तस्वीर और तकदीर बदल पाएगा, इस पर हम भविष्य पे जरूर चर्चा करेंगे। लेकिन Devbhoomi Dialogue इस तरह के महत्वपूर्ण विषयों पर आने वाले समय में भी आपके साथ एक एनालिसिस की।